नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका CET-12th की इस Top MCQ सीरीज़ में। आज हम बात करेंगे हिंदी से जो महत्वपूर्ण प्रश्न बनने वाले हैं, Cet की जो ट्वेल्थ परीक्षा आ रही है उसके अंतर्गत जो भी प्रश्न बनेंगे उनके बारे में हम बात करेंगे। तो जो महत्वपूर्ण प्रश्न एम सी क्यूज़ हैं वो मैं आपके लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ आपके लिए। तो शुरू करते हैं बिना टाइम गवाए। सबसे पहला प्रश्न आता है कि सर्वनाम जिसका प्रयोग एक वचन और बहुवचन दोनों में किया जा सकेगा तो ऐसा कौन सा शब्द है? तो जल्दी से आंसर बताइए, ऑप्शन आपके सामने है। ऑप्शन ए आता है मेरा, ऑप्शन बी है तुम्हारा, ऑप्शन सी है जो, या ऑप्शन डी है तेरे। ठीक है, अनुत्तरित प्रश्न भी जोड़ा है क्योंकि ये आपको जो मेन परीक्षा है उसमें भी आपको देखने को मिलेगा। तो आपको ये ऑप्शन तो वहाँ भरना है नहीं क्योंकि माइनस मार्किंग है नहीं। तो चार ऑप्शन ही आपके सामने दिखेंगे तो उनमें से आपको टिक करना है। तो जल्दी से आंसर बताइए क्या हो सकता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जिसमें है जो। ठीक है, जो एक वचन और बहुवचन दोनों में किया जा सकता है इसका प्रयोग, तो वो शब्द कौन सा है, तो वो हो जाएगा जो। इसी अंतर्गत हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, देखिए, सर्वनाम जिसका व्यवहार एक वचन में नहीं होता है तो वो कौन सा है, वो कौन सा सर्वनाम है जिसका व्यवहार जो है वो एक वचन में नहीं होता है। ठीक है, तो ऑप्शन आपके सामने है। तो ऑप्शन ए मैं, ऑप्शन बी आप, ऑप्शन सी जो, या ऑप्शन डी जिसने। तो जल्दी से आंसर बता सकते हैं क्या होगा। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आप। ठीक है, आप जो है उसका इसका जो व्यवहार है वो एक वचन में नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। तो देखिए नेक्स्ट प्रश्न आता है, तुम अपना कार्य नहीं करते हो, रेखांकित शब्द कौन सा पुरुषवाचक सर्वनाम है? तुम अपना कार्य नहीं करते हो, इसमें जो रेखांकित शब्द है उसमें पुरुषवाचक सर्वनाम कौन सा है? तो देखिए ऑप्शन ए आता है अन्य पुरुषवाचक, ऑप्शन बी उत्तम पुरुषवाचक, ऑप्शन सी मध्यम पुरुषवाचक, या ऑप्शन डी निम्न पुरुषवाचक। तो इसका सी आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा मध्यम पुरुषवाचक। इसी के अंतर्गत नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है कि तुझे क्या हो गया है, रेखांकित शब्द कौन सा सर्वनाम है जिसमें क्या लिखा हुआ है, तो वो कौन सा शब्द होगा? तो जल्दी से बता सकते हैं। क्या पूछने में भी लग रहा है कि प्रश्न पूछ रहा है, क्या प्रश्न है मतलब यूं करके। तो ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन ए पुरुषवाचक, ऑप्शन बी निजवाचक, ऑप्शन सी प्रश्नवाचक, ऑप्शन डी संबंधवाचक सर्वनाम। ठीक है, तो जल्दी से आंसर बताइए क्या हो सकता है इसे। तो इसका राइट जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्रश्नवाचक। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, प्रश्नवाचक सर्वनाम है क्या। ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। तो देखिए पांचवा प्रश्न आता है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, रेखांकित शब्द में कौन सा सर्वनाम है? जिसकी लाठी उसकी भैंस जो सर्वनाम है उसमें कौन सा रेखांकित शब्द जो है वो कौन सा सर्वनाम है? तो देखिए ऑप्शन ए पुरुषवाचक, ऑप्शन बी निजवाचक, ऑप्शन सी प्रश्नवाचक, या ऑप्शन डी संबंधवाचक। तो जिसकी लाठी उसकी भैंस, तो संबंध है दोनों में, जिसकी और उसकी दोनों संबंधित हैं, इसलिए इसमें संबंधवाचक सर्वनाम होगा। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, संबंधवाचक। नेक्स्ट बात करते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न की। तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, ये भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी हैं। रेखांकित शब्द जो ये है, वो कौन सा सर्वनाम है? ऑप्शन ए पुरुषवाचक, ऑप्शन बी निजवाचक, ऑप्शन सी निश्चयवाचक या ऑप्शन डी संबंधवाचक। तो जल्दी से आंसर बताइए क्या होगा। तो ये जो है वो निश्चित करता है किसी चीज़ को, तो इसलिए निश्चयवाचक इसका सर्वनाम हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, निश्चयवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट प्रश्न आता है, निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी सर्वनाम पुरुषवाची हैं? सभी सर्वनाम जो है वो पुरुषवाची है। ऑप्शन आपके सामने है। ऑप्शन ए जिसके अंतर्गत आता है हम, तुम, ये, वे। ऑप्शन बी आता है आप, कुछ, जो, यह। ऑप्शन सी आता है जो, कोई, वह, स्वयं। और ऑप्शन डी आता है मैं, तुम, आप, किसी। तो जल्दी से आंसर बताइए, इसमें निम्न में से कौन सा जो विकल्प है वो सर्वनाम पुरुषवाची है? तो इसका ए ऑप्शन जो है वो राइट हो जाएगा, जिसके अंतर्गत आते हैं हम, तुम, ये और वे। ये जो है वो पुरुषवाची सर्वनाम हो जाएंगे। ठीक है, इसी के अंतर्गत महत्वपूर्ण प्रश्न आता है, किस वाक्य में अनिश्चयवाचक सर्वनाम है जिसमें निश्चित नहीं होता है, अर्थात अनिश्चित जो है वो सर्वनाम कौन सा है? ऑप्शन ए हम किसी को कुछ नहीं कह सकते। ऑप्शन बी आता है मेरा जो भाई तुम्हें मिला था वह आगे जा रहा है। ऑप्शन सी आता है हम खुद ही उधर आ गए। और ऑप्शन डी आता है आप कॉलेज कब जाओगे। तो जल्दी से आंसर बता सकते हैं, इसका आंसर क्या होगा? अनिश्चयवाचक सर्वनाम है। तो जल्दी से बता सकते हैं। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हम किसी को कुछ नहीं कह सकते। ठीक है, तो ये जो है वो अनिश्चयवाचक है, किस, क्योंकि इसमें हम किसी को कुछ कह नहीं सकते, इस तरीके से आप देख सकते हैं। फिर प्रश्न आता है कि किस वाक्य में संबंधवाचक सर्वनाम है? संबंधवाचक जो सर्वनाम है वो कौन सा है? तो इसका डायरेक्ट आंसर देख लेते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, तेते पाँव पसारिए जेती लांबी सोर। ठीक है, तो इस तरीके से देख सकते हैं। फिर नेक्स्ट प्रश्न आता है, अंतिम प्रश्न है, तू सर्वनाम का प्रयोग किस क्रम में नहीं होता है? ऑप्शन आपके सामने है। ऑप्शन ए समीपता, ऑप्शन बी आत्मीयता, ऑप्शन सी अपमान या ऑप्शन डी संबंध बताने में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा संबंध बताने में, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, इसी सीरीज़ को बढ़ाते हुए हम आगे बढ़ेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।